Hello friends, welcome to my channel Crazy Knowledge with Sandeepan Maurya. तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम सभी लोग जानेंगे लोहे की वस्तुओं को हम पेंट क्यों करते हैं। क्या है, लोहे की वस्तुओं को हम सभी लोग पेंट क्यों करते हैं, आज के इस वीडियो में हम सभी लोग जानेंगे। तो फ्रेंड चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आप सभी लोग हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। क्या है, लोहे की वस्तुओं को हम पेंट क्यों करते हैं, आइए ये जान लेते हैं। लोहे की वस्तुओं को संक्षारण से बचाने के लिए हम पेंट करते हैं। क्या है, लोहे की वस्तुओं को संक्षारण, अब संक्षारण का मतलब क्या होता है? देखिए संक्षारण का मतलब होता है कि पदार्थ का धीरे धीरे नष्ट होना। क्या है, पदार्थ का धीरे धीरे नष्ट होना। तो लोहे की वस्तुओं को धीरे धीरे नष्ट होने से बचाने के लिए हम पेंट करते हैं। पेंट वस्तु की सतह तथा हवा या नमी के बीच प्रत्यक्ष संपर्क को समाप्त कर देता है। क्या है, पेंट वस्तु की सतह तथा हवा या नमी के बीच प्रत्यक्ष, अब ये प्रत्यक्ष का मतलब क्या होता है? देखिए प्रत्यक्ष का मतलब होता है स्पष्ट दिखाई पड़ने वाला, यानी कि जो लोहे लोहे की वस्तुओं के ऊपर जो मतलब वो सब जम जाते हैं मुर्चे उर्चे, तो उसे तो क्या है, तो स्पष्ट दिखाई पड़ने लगता है, तो संपर्क को समाप्त कर दिया जाता है, यानी कि उसे पेंट कर दिया जाता है जिससे वो समाप्त हो जाता है। और जिसे धातु का संक्षारण नहीं होता है, जिसे धातु का संक्षारण नहीं होता है। देखिए जिससे जो धीरे धीरे पदार्थ होते हैं उसका संक्षारण नहीं होता है, यानी कि वो धी जो धीरे धीरे नष्ट होता था वो अब नहीं नष्ट होगा। तो क्या है, फिर से एक बार पढ़ लेते हैं। लोहे की वस्तुओं को संक्षारण से बचाने के लिए हम पेंट करते हैं। पेंट वस्तु की सतह तथा हवा या नमी के बीच प्रत्यक्ष संपर्क को समाप्त कर देता है, जिसे धातु का संक्षारण नहीं होता है, जिसे धातु का संक्षारण नहीं होता है। तो फ्रेंड्स अगर आप सभी को इस वीडियो में कोई डाउट हो तो कमेंट कर सकते हो। मिलते हैं कोई और नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।